Dongargarh Kawardha Katghora के बीच बनने वाले रेल लाइन को रेल मंत्रालय ने अंतिम मंजूरी दे दी है। इसके बाद जल्द ही जमीन अधिग्रहण का कार्य शुरू हो जाएगा। चार हजार इक्कीस करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले दो सौ पंचानवे किलोमीटर रेल लाइन को लेकर कई पेंच फंसे हुए थे, जिसे अब रेल मंत्रालय ने हरी झंडी दे दी है। Dongargarh से Katghora रेल लाइन के बीच कुल 27 स्टेशन बनेंगे। राजनांदगांव जिले में 12 स्टेशन और कवर्धा से Katghora के बीच 15 स्टेशन बनेंगे। खास बात यह है कि इस रेल लाइन के बनने के बाद नागपुर झारसुगुड़ा रेल मार्ग पर चलने वाली मालगाड़ियों का लोड कम होगा। इसी तरह 27 स्टेशन वाले हिस्सों में पहली बार रेल लाइन पहुंचेगी। परियोजना का सर्वाधिक लाभ जिले के Dongargarh और कबीरधाम को मिलेगा। रेल लाइन निर्माण से न सिर्फ Dongargarh से Kawardha होकर कोरबा यात्रियों को राहत मिलेगी, बल्कि कोयला व अन्य खनिजों के परिवहन से रोजगार के अवसर भी पैदा होंगे। रेल लाइन में Dongargarh से Kawardha के मध्य लोहारा, गंडई, छुईखदान सहित 12 और Kawardha से Katghora के मध्य पंडरिया, बेरला, Mungeli, तखतपुर, काठाकोनी सहित 15 स्टेशन का निर्माण होना है। इससे यात्रियों को राहत मिलेगी। कबीरधाम जिले में इकसठ किलोमीटर, पंडरिया तहसील में 9 किलोमीटर, कवर्धा तहसील में 28 किलोमीटर व लोहारा तहसील में 24 किलोमीटर पटरी बिछेगी। सर्वे के मुताबिक रेल लाइन के लिए कबीरधाम जिले के 50 गांव की 878 एकड़ भूमि का अधिग्रहण किया जाएगा।